हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल STAND BPSC में। दोस्तों आज हम लोग कट ऑफ की बात करेंगे और अब तो सुप्रीम कोर्ट ने अनाउंस कर दिया कि क्या बीएड वाले अब वन टू फाइव में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, तो अब ये आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, ठीक ना। बीएड वाले पार्टिसिपेट नहीं करेंगे तो कट ऑफ जो है ये समझ लीजिए कि डाउन होने वाला है, ठीक ना, हाई नहीं होगा दोस्तों। ये बिग अपडेट है और खुशी की लहर है। जो लोग सोच रहे थे ना कि जिनका स्कोर कम आ रहा था, ठीक ना, तो उन्हें घबराने की ज़रूरत नहीं, अभी मैं क्लियर कर दूंगा, ठीक है, सब क्लियर हो जाएगा दोस्तों। और जिनका कम स्कोर है आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत भी नहीं है। अगर कम स्कोर है तो आपका भी सिलेक्शन होगा और सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। वीडियो को अंत तक आप बने रहिएगा, टेंशन नहीं लेने का, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने जब बाहर कर दिया तो जाहिर सी बात है लहूलुहान तो अब होंगे ही, ठीक है, लहूलुहान नहीं होना है, हो रहे थे पहले, अब ठीक ना। तो हम समझा देते हैं, पूरा फॉर्मेट आपके सामने है। आ, चैनल पर नए होंगे तो आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, ठीक है, ताकि इस तरह का वीडियो का अपडेट आप तक आसानी तक पहुंच जाए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले एक और नोटिस आया है क्या, अपडेट का, ठीक ना, किस चीज़ का अपडेट का आया है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का, कि आप जैसे नाइन्थ और टेंथ वाले हैं उनको क्या कौन कौन से डॉक्यूमेंट लेकर जाना है, और इलेवेंथ और ट्वेल्थ वाले जो शिक्षक बनेंगे उनको कौन कौन सा डॉक्यूमेंट लेकर जाना है वेरिफिकेशन के लिए। तो ये सारे क्लियर करवा देते हैं। देखिए अगर आप इलेवेंथ और ट्वेल्थ वाले हैं तो ठीक ना, आपको क्या क्या लेकर जाना है, आपको क्या क्या लेकर जाना है। देखिए पहले तो आपके पास जो टेंथ का सर्टिफिकेट है ना दोस्तों, टेंथ का दसवीं क्लास जिसे बोलते हैं, उसका आप मार्कशीट ले लीजिएगा, ठीक है, इसका मार्कशीट आपको ले लेना है, ठीक ना। मार्कशीट तो लेना ही है, प्लस में आपको अगर प्रोविजनल होगा तो वो ले लेना है, ठीक ना। और फिर डिग्री होता है जो दो साल बाद मिलता है, इतना बड़ा होगा देखिएगा, आधे हाथ का होगा, तो वो भी लेना है, ठीक है ना, जिसे सर्टिफिकेट बोलते हैं। फिर ट्वेल्थ का भी सेम मार्कशीट लेना है, प्रोविजनल लेना है, और क्या लेना है, सर्टिफिकेट लेना है। फिर उसके बाद अगर आप बीए हैं या बीएससी या इक्विवेलेंट आपके पास कोई कोर्स है या बीटेक है, ग्रेजुएशन लेवल का है, चाहे किसी भी इंडिया की यूनिवर्सिटी से है, तो आपको उसका मार्कशीट लेना है। अगर आप आपने बीए किया है तो part one, part two, part third इसका लेना है। अगर आपने बीटेक किया है तो आपको बीटेक में तो एट सेमेस्टर होते हैं, वो सारे मार्कशीट लेकर जाना है, ठीक, क्लियर हुआ। प्लस में प्रोविजनल और सर्टिफिकेट, ठीक ना। फिर उसके बाद आपको तो पीजी, ठीक, अगर आपने पीजी किया, पीजी तो इसेंशियल है इसमें, इसलिए पीजी का दोनों कितने चार सेमेस्टर होते हैं, तो चार सेमेस्टर का आपके पास मार्कशीट होना चाहिए, कितना, चारों सेमेस्टर का मार्कशीट होना चाहिए। फिर आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट, अगर आप एससी से हैं, ओबीसी से हैं, जनरल से हैं या ईडब्ल्यूएस से हैं, तो उसका आपको क्या लेकर जाना है, कास्ट सर्टिफिकेट लेकर जाना है। फिर आवासीय लेकर जाना है, रेजिडेंस जिसको बोलते हैं। आपके पास आवासीय होना चाहिए कि आप मधुबनी जिला से हैं, छपरा जिला से हैं, या इस अनुमंडल से हैं, इस ब्लॉक से हैं, इस गांव से हैं, ये सब उसमें लिखा रहता है। फिर आपको बीएड का डिग्री होना चाहिए, मार्कशीट तो होना ही चाहिए, प्लस में आपको सर्टिफिकेट होना चाहिए ये। फिर आप एस टेट जो क्वालिफाई किए हैं उसका आपके पास रिजल्ट होना चाहिए। क्लियर हुआ, समझ गए? अब देखिए, अब नाइन्थ और टू नाइन से लेकर जो नाइन्थ और टेंथ हैं, ठीक ना, उनको क्या क्या लेकर जाना है। तो देखिए, आपको भी दोस्तों क्या लेकर जाना है, दसवीं का सर्टिफिकेट लेकर जाना है, ठीक ना, ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट लेकर जाना है, मार्कशीट और सर्टिफिकेट उसमें ज़रूरी है। फिर आपके पास बीए या बीएससी है तो क्या तीनों सेमेस्टर का लेकर जाना है, बीटेक है तो बीटेक में आठ सेमेस्टर होता है तो उसका लेकर जाना है। इसमें पीजी ज़रूरी नहीं है, इसलिए आपको क्या ग्रेजुएशन होना चाहिए, ठीक, बैचलर डिग्री होना चाहिए, तो उसके मार्कशीट लेंगे आप, ठीक। उसके बाद इसमें भी कास्ट सर्टिफिकेट की ज़रूरत है, आवासीय की ज़रूरत है, ठीक ना, और इसमें आपने बीएड किया है वो ज़रूरत है, और आपको स्टेट क्वालिफाई होना चाहिए। यहाँ तक क्लियर हो गया क्या क्या लेकर जाना है। अब आपको बता देते हैं भाई कि आपका कट ऑफ क्या जाने वाला है। तो देखिए, अब बीएड वाले को बाहर कर दिया गया है, ठीक। अगर आप वन टू फाइव है तो इसमें देखिए क्या क्या आपका स्कोर आ सकता है। पहले हम जेन मेल का बताएंगे, फिर उसके बाद फीमेल का। तो देखिए, जनरल का जो कट ऑफ होने वाला है दोस्तों, ये बावन से लेकर पचपन के बीच में हो सकता है, ठीक ना। एक नंबर, एक से दो नंबर आपका इधर से उधर होगा, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं होगा। ओबीसी की बात करें तो ओबीसी में क्या हो जाएगा, 46 प्लस जाएगा, एक नंबर या दो नंबर इधर उधर हो सकते हैं, ठीक ना। ओबीसी का कट ऑफ, चूँकि बीएड को बाहर कर दिया गया है वन टू फाइव का भी, और सभी के लिए यही कट ऑफ रहेगा। बाकी बताएंगे क्यों रहेगा, ये भी रहेगा। चूँकि देखिए ईबीसी की बात करें तो ईबीसी का चौवालीस से छियालीस तक कट ऑफ जा सकता है। एससी की बात करें तो एससी का कट ऑफ मेल का 42 से 43 हो सकता है। एसटी का कट ऑफ जो है 43 से 44 हो सकता है। और ईडब्ल्यूएस जो इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन 5 अगस्त 2019 विधेयक के तहत जिनको 10% आरक्षण दिया गया है, ठीक ना, उनकी कट ऑफ 41 से 43 जा सकता है, एक नंबर इधर उधर हो सकता है, ठीक। ये था मेल का कट ऑफ। अब फीमेल का बता देते हैं। अगर आप फीमेल से हैं जनरल कैटेगरी से, अगर आपका 48 या 47 भी आ रहा है तो आपका रिजल्ट हो सकता है। क्यों होगा आगे बताऊंगा मैं। अगर आप ओबीसी की लड़की हैं यानी छात्रा हैं तो आपका 43 स्कोर आ रहा है तो आप समझ लीजिए कि आपका नौकरी फिक्स है।
41 ईबीसी में है भाई तो आपका अच्छा है, 41 प्लस एक दो नंबर इधर उधर उतार चढ़ाव होगा होगा, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। एससी कैटेगरी से है 39 नंबर आ रहा है या 40 नंबर भी आ रहा है तो आप सेफ जोन में है, सिलेक्शन होगा 100%। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का तैयारी करना है आपको। एसटी की बात करें तो 40 से 42 हो सकता है, एक नंबर इधर उधर हो सकता है, ठीक। और ईडब्ल्यूएस महिला यानी छात्रा अड़तीस नंबर। क्यों होगा भाई? देखिए, हम भी एक BPSC एस्पिरेंट हैं और जो ईमानदारी से जो BPSC लेवल का तैयारी करते हैं ना, हम ईमानदारी से बता रहे हैं, मतलब संतावन से लेकर पैंसठ के बीच में ना हम दो बार बनाए तो मेरा स्कोर एक बार बासठ आया और एक बार क्या इकसठ आया, साठ इकसठ मान लीजिए, ठीक ना। तो क्वेश्चन का लेवल दोस्तों वो टीचर लाइक था नहीं, ठीक है ना। क्योंकि पहले क्या बोल रहा था लोग कि बिहार का टीचर का जो फैसिलिटी है वो क्या है, बहुत ही डाउन है, क्वालिटी होना चाहिए। तो भाई क्वालिटी दीजिए, क्वालिटी तो है ही। अगर BPSC एग्जाम ले रहा है तो थोड़ा सा उसमें क्वालिटी देगा। ये बात है कि थोड़ा सा क्वेश्चन का जो स्टैंडर्ड था वो आवश्यकता से ज़्यादा था दोस्तों, ठीक ना, आवश्यकता से ज़्यादा था। अब देखिए सिलेबस से ही बाहर पूछ दिया गया था। वर्ल्ड हिस्ट्री, वर्ल्ड हिस्ट्री के चार क्वेश्चन थे दोस्तों, आपने बनाया होगा तो आपको पता पड़ जाएगा। प्रीवियस ईयर का एसएससी सीजीएल का सात क्वेश्चन मिला, ठीक ना। उसमें पांच क्वेश्चन ऐसे हैं लेंदी क्वेश्चन, जिसका आप सोल्यूशन निकालेंगे ना तो आपका समझ लीजिए कि 40 से 45 मिनट वो खा गया, एक घंटा खा जाएगा वो, ठीक ना। पांच क्वेश्चन वैसे हैं मैथ के, अगर आप बनाए होंगे जो लोग तो आपको पता पड़ जाएगा। और बताते हैं हिस्ट्री का क्वेश्चन, हिस्ट्री का क्वेश्चन तो कुछ लोग बनाए होंगे, लेकिन बाकी का जो क्वेश्चन है ना वो समझ लीजिए कि फारू क्वेश्चन था, सब किसी का बस का बात नहीं था। क्योंकि दो से तीन महीने में कोई क्या पढ़ेगा यार, ठीक है, स्टूडेंट कितना पढ़ेगा। हाँ, फिक्स डेट हुआ, कितना बार संशोधन हुआ, क्या से क्या नहीं हुआ, अगर उसमें कुछ रहता तो हो सकता है लोग अगर चार महीने भी अच्छे से तैयारी मिल जाता तो भाई लोग अच्छे से तैयारी कर सकता था, फाड़ देता, रगड़ कर रख देता। लेकिन भाई दो महीने में आप तो एक तो संशोधन कर रहे हैं, इतना ऊपर से क्या से क्या कर रहे हैं, क्या कोई बनाएगा, ठीक है दोस्तों। ये जो कट ऑफ है, ठीक है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। कट ऑफ जो होगा बहुत लो लेवल का जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन का लेवल जो है ना दोस्तों, आप जो लोग ईमानदारी से बता रहे हैं, जो लोग पढ़ते होंगे ना, तैयारी कर रहे होंगे, जो लोग स्टैंडर्ड BPSC जो आयोग का एग्जाम होता है, उन लोगों से अगर क्वेश्चन बनवाइएगा, ठीक ना, अगर ईमानदारी से वो खूब पढ़ने वाला भी होगा ना तो खूब से खूब पैंसठ से सत्तर बनाएगा, इससे ज़्यादा नहीं लगता है कि वो लोग भी बना पाएगा, क्योंकि क्वेश्चन का जो लेवल है ना, दम है क्वेश्चन में, ठीक है ना। मतलब नॉर्मल लोग तो हमको लग रहा है कि खूब से खूब बनाएंगे तो बीस, बीस बनाने में उनको आधी आ जाएगा, ठीक ना, बीस बनाने में। मैथ को खैर मैथ में समझ लीजिए कि आठ दस क्वेश्चन छोड़कर बाकी लोग बना, बाकी में फंस जाएंगे, फंस जाएंगे। जो पढ़ते होंगे खैर उनका एक अलग बात है। कोई भी 120 में 90 नहीं बना सकता है, 70 जाने में आधी आ जाएगा, ठीक ना। तो जो लोग घबरा रहे हैं कि 40 मेरा नंबर आया है, 45 जाएगा, 50 जाएगा, तो भाई आपका सिलेक्शन हो गया। 50 नंबर तो बहुत हाईएस्ट हो गया ना, ऊपर से समझ रहे हैं क्वेश्चन का लेवल क्या था, तो उसके अकॉर्डिंग आपका सिलेक्शन फिक्स है। अगर आप इस जोन में हैं तो सेफ हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का तैयारी कीजिए और बाहरी चीज़ों पर ध्यान मत दीजिए। कौन क्या बोल रहा है यूट्यूब पर, बहुत सारे ऐसे वैसे वो दिस डैट इस तरह का है, ठीक ना। तो उन सब चीज़ों पर आपको ध्यान नहीं देना है और फॉलो करना है तो कोई जो अधिकारी लेवल के जो हैं, अगर वो सही बता रहे हैं इतने लेवल का, तो समझ लीजिए कि सही बता रहे हैं, उनको फॉलो कीजिए। बाकी अफवाहों पर रूमर पर ध्यान न दे, कौन क्या बोल रहा है, आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का तैयारी कीजिए। खैर एक दो नंबर से इधर उधर होता है तो फिर अगले में लग जाए, अगले में एक लाख सत्तर हज़ार बहाली आने वाले हैं, पौने दो लाख, ठीक ना। डट कर तैयारी कीजिए और सिलेक्शन ले लीजिए दोस्तों। टेक केयर, बाय बाय। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो दोस्तों के पास शेयर कर सकते हैं, लाइक कमेंट अपना सुझाव देना होगा तो कमेंट कर सकते हैं। चैनल पर नए होंगे तो आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Take care, bye bye.